Vrinda online study classes में एक बार फिर मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ। देखिए, आज के न्यूज में मुख्य न्यूज़ क्या है, शिक्षा जगत से जुड़ी हुई। pgt परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र एक दो दिन में किए जाएंगे जारी। Tgt के तो जारी हो गए हैं और पेपर सात और आठ अगस्त कल से शुरू है, कल और परसों है। और pgt की जो परीक्षा है उसका प्रवेश पत्र एक दो दिन में भी ही जारी हो जाएगा। प्रवक्ता समग्र संवर्ग pgt की सत्रह और अठारह अगस्त को परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र एक दो दिन में उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की वेबसाइट पर जारी कर दी जाएगी। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में केंद्र अलॉट करने की तैयारी अंतिम दौर में है। कोरोना को देखते हुए परीक्षा पचहत्तर जिला मुख्यालयों पर दो पालियों में कराई जाएगी। परीक्षा केंद्र अभ्यर्थियों के मूल पते के जिले में दिया गया है। चयन बोर्ड के उप सचिव परीक्षा नियंत्रक नवल किशोर ने बताया कि कोरोना महामारी को ध्यान में रखकर Tgt की तरह pgt के के भी परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। एक दो दिन में प्रवेश पत्र जारी कर दिए जाएंगे। तो एक या दो दिन में आपके pgt के भी प्रवेश पत्र जारी कर दिए जाएंगे। नियुक्ति आदेश नहीं देने पर सरकार हर्जाना दे, यह यह हाईकोर्ट का कहना है। माध्यमिक शिक्षा विभाग के सहायक शिक्षक पद की शिक्षक की नियुक्ति के मामले में बार बार निर्देश के बावजूद यथोचित आदेश न पारित करने पर हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने नाराजगी जाहिर की है। इसे उत्पीड़न करार देते हुए राज्य सरकार पर पचास हजार का जुर्माना लगाया है। न्यायालय ने पाया कि वर्ष 2000 से याची की ए, की याची एक ही विषय पर पांच याचिकाएं दाखिल कर चुका है। 2000 वर्ष 2000 में याची एक ही विषय में पांच याचिकाएं दाखिल कर चुका है और न्यायालय ने चार बार विभाग को अपनी टिप्पणियों के आलोक में यथोचित निर्णय लेने की आदेश दिया। विभाग द्वारा हर बार एक जैसा ही आदेश जारी करते हुए याची के प्रत्यावेदनों को निरस्त कर दिया गया। यह आदेश न्यायमूर्ति अब्दुल मोइन की एकल पीठ ने प्रमोद कुमार की सेवा संबंधी याचिका पर दिया है। तो यह जो आदेश है यह न्यायमूर्ति अब्दुल मोइन की एकल पीठ ने प्रमोद कुमार की सेवा संबंधी याचिका पर दिया है। याची का कहना था कि उन्नीस सौ निन्यानवे में विषय विशेषज्ञ के पद पर उसका चयन हो गया। वह उससे हर उसने हरदोई के एक इंटर कॉलेज में ज्वाइनिंग भी कर लिया। हालांकि नियुक्तियां कुछ नियुक्तियां में कुछ अनियमितताएं पाए जाने के कारण रोक दी गईं। एक अभ्यर्थी अवधेश कुमार ने हाईकोर्ट की शरण ली, जिस पर हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को पूरी भर्ती प्रक्रिया को रद्द करने की बजाय एक स्क्रूटनी कमेटी बनाकर अनियमित नियुक्तियों की अलग करने करने व सही नियुक्तियों को जारी करने का आदेश दिया। उक्त आदेश के बाद स्क्रूटनी कमेटी ने अन्य अभ्यर्थियों के साथ साथ याची की नियुक्ति को भी सही पाया, लेकिन विभाग द्वारा याची के नियुक्ति के दावे को खारिज कर दिया गया। याची ने हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की, जिस पर न्यायालय ने 2000 में ही विभाग को स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट व अन्य अभ्यर्थी के मामले में, मामले को दृष्टिगत रखते हुए, दृष्टिगत रखते हुए यह निर्णय यह निर्णय दिया। वर्तमान या, याचिका में अपर मुख्य सचिव माध्यमिक शिक्षा के 26 अप्रैल 2019 के आदेश को चुनौती दी गई थी, जिसमें याची के दावे को फिर खारिज किया गया था। न्यायालय ने उक्त आदेश को निरस्त करते हुए स्क्रूटनी कमेटी के प्रस्ताव के मुताबिक निर्णय को निर्णय को कहा है। न्यायालय ने यह भी कहा है कि सरकार चाहे तो हर्जाने की यह जो रकम है 26 अप्रैल 2019 का आदेश पारित करने वाले अधिकारी से वसूली वसूल की, वसूली की जा सकती है। तो यह नियुक्ति के आदेश नहीं देने पर सरकार को हर्जाना देना पड़ेगा। यह हाई कोर्ट लखनऊ की बेंच का निर्णय है। अगला न्यूज़, केंद्रीय विद्यालयों में शिक्षकों के 20 परसेंट पद खाली रिक्ति से संबंधित है। देश विदेश में स्थित 1248 केंद्रीय विद्यालयों में शिक्षकों के कुल स्वीकृत पदों की तुलना में तकरीबन 20 प्रतिशत पद खाली हैं। यह जानकारी केंद्रीय विद्यालय संगठन की ओर से आरटीआई अधिनियम 2005 के तहत दी गई है। केंद्रीय विद्यालय में प्राइमरी से लेकर इंटर तक के बच्चों को पढ़ाने के लिए 1 जुलाई 2021 तक शिक्षकों की जो शिक्षकों की कुल छियालीस हज़ार आठ सौ चौरासी पद स्वीकृत थे। इनमें से नौ हज़ार दो सौ छत्तीस मतलब बीस प्रतिशत पद खाली हैं थे। तीन सैंतीस हज़ार छः सौ अड़तालीस पदों पर शिक्षक कार्यरत हैं। शिक्षकों की सेवानिवृत्ति और कोरोना के संक्रमण से निधन के कारण रिक्त पदों की संख्या जो है वह बढ़ गई है। केंद्रीय विद्यालय संगठन के देश विदेश में बारह सौ अड़तालीस स्कूल है और इन स्कूलों में शिक्षकों के कुल छियालीस हज़ार आठ सौ चौरासी जो पद हैं यह स्वीकृत पद है। यहाँ देखिए, केंद्रीय विद्यालयों में एक जुलाई 2021 को शिक्षकों की स्थिति, यह एक जुलाई 2021 को शिक्षकों की जो स्थिति है, जैसे pgt में ग्यारह हज़ार एक सौ पाँच पद स्वीकृत हैं, जिसमें नौ हज़ार तीन सौ इक्यासी कार्यरत हैं और रिक्ति एक हज़ार सात सौ सात सौ चौबीस है। और Tgt में अठारह हज़ार चार सौ सोलह पद स्वीकृत है, जिसमें से चौदह हज़ार नौ सौ चार कार्यरत हैं और तीन हज़ार पाँच सौ बारह पद जो है रिक्त हैं। और पीआरटी में सत्रह हज़ार तीन सौ तिरसठ स्वीकृत है, जिसमें से तेरह हज़ार तीन सौ तिरसठ पे कार्यरत हैं और चार हज़ार जो है रिक्ति है। कुल योग यहाँ पे दिखाया है कि छियालीस हज़ार आठ सौ चौरासी कुल स्वीकृत पद है, कार्यरत सैंतीस हज़ार छः सौ अड़तालीस है। रिक्ति की संख्या जो है वह नौ हज़ार दो सौ छत्तीस है। तो इस तरह नौ नौ हज़ार दो सौ छत्तीस जो पद है वह केंद्रीय विद्यालय में खाली है। देखिए इस पर विज्ञापन कब तक आता है। दोस्तों इसी के साथ हमारा यह आज का वीडियो समाप्त होता है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को हमारे सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।